Hello students, I Dipendra welcome you all to Magnet Brains. हम सेंगेज बुक से जो मैथमेटिक्स के आपकी iit jee mains और एडवांस की तैयारी कर रहे हैं, इसमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की आपकी बुक चल रही है। बुक एक्चुअली पांच सब बुक्स में डिवाइडेड है, coordinate geometry, calculus, three D and vector या वेक्टर्स इन थ्री डी आप कह लें, ट्रिगो, और इस तरीके से हम, और ऑफकोर्स एक बुक और है एल्जेब्रा। इस तरीके से पांचों बुक्स हम एक एक करके करेंगे, बहुत कॉम्प्रहेंसिवली, बहुत डिटेल्ड मैनर में करेंगे और हर एक बुक का अच्छे से हम निचोड़ सीखेंगे ताकि हर एक कंसेप्ट को, हर एक चैप्टर को ओवरऑल पूरे आपके iit jee mains और एडवांस के लिए मैथमेटिक्स को सेंगेज बुक से हम थरली कर लें, बहुत डिटेल्ड मैनर में करेंगे। और बेशक अभी हम जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का straight lines चैप्टर पढ़ रहे हैं, आज हम बात करने वाले हैं कि किसी भी दो लाइंस के, किन्हीं भी दो लाइंस के अगर बीच के एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन हमें निकालनी है तो वो कैसे निकालते हैं। बिल्कुल बहुत डिटेल में इस कंसेप्ट को पढ़ेंगे। इसे लेकर स्टूडेंट्स काफ़ी कंफ्यूज से रहते हैं कि सर निकालना बहुत आसान है, मतलब फॉर्मूला बहुत सॉर्टेड सा है, पर कौन सा एंगल बाइसेक्टर निकल कर आ रहा है और कैसे वो आ रहा है, इस बारे में सीखने में थोड़ा सा स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं। बहुत डिटेल में बहुत ईजीली हम सीखेंगे और समझेंगे कि बहुत टफ वो प्रोसेस या टास्क नहीं है, बहुत ईजीली आप कर सकते हो, मेरा यकीन करिए। अच्छा, इसके साथ और क्या सर, इसके साथ एक और बहुत ज़रूरी बात स्टूडेंट्स कि हमारा ये प्लेटफॉर्म आपके लिए पूरे तरीके से free of cost quality online education platform है। मतलब हम आपको कोई चार्ज नहीं करते, कोई हिडन कॉस्ट नहीं होती है, कोई ऐसा ट्रायल वर्जन या पेड वर्जन नहीं होता है। हमारा मॉड्यूल, हमारा पैकेज, हमारा प्रोग्राम पूरे तरीके से आपके लिए रहता है फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट, आप यकीन करिए। मतलब किंडरगार्टन टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड, अलग अलग बोर्ड्स, अलग अलग मीडियम्स और कई सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी हम आपको करवाते हैं विद एब्सोल्युटली नो कॉस्ट। आप हमारे नोट्स या पीडीएफ्स या ई बुक्स के लिए हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। गेट नोट्स आपको एक लिंक दिखाई देगा इन वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में, वहां क्लिक करके उसको लेकर भी आप हमारी टीम से कम्युनिकेट कर सकते हो। विद that अब बिना किसी डिले के एंगल बाइसेक्टर्स की बात करेंगे। सारी बातें करने से पहले एक छोटी सी बात आपको बस समझाना है, सिखाना चाह रहा हूँ कि मान लो आपके पास दो straight lines हैं, let's say ये एक स्ट्रेट लाइन है और ये एक स्ट्रेट लाइन है। अब आप खुद बताओ मुझे स्टूडेंट्स, पहली बात तो हम सब जानते हैं sir vertically opposite angle same होते हैं, मतलब अगर ये एंगल और ये एंगल सेम होंगे, क्लियर सी बात है सर, और क्लियर सी बात है सर ये एंगल और ये एंगल भी सेम होगा। लेकिन इन सारी बातों से सबसे ज़्यादा ज़रूरी एक बात सुनिएगा ध्यान से सर, अगर यहाँ पर मैं एक एंगल बाइसेक्टर बनाऊं, बहुत अच्छा तो नहीं बनाया मैंने, है ना, यहाँ पर अगर मैं एक एंगल बाइसेक्टर बनाऊं तो ये एक एंगल बाइसेक्टर होगा, और बिल्कुल ये एंगल बाइसेक्टर इस एंगल का, इस एंगल का, जिसका भी कहना है कह लीजिए, क्योंकि ये जो होगा वो सेम होगा। लेकिन आपको नहीं लगता सर कि सिर्फ यही एक एंगल बाइसेक्टर नहीं होगा, एक और होगा? कहाँ होगा सर? ध्यान से देखो सर, ये भी तो एक एंगल बाइसेक्टर है, है कि नहीं? तो एक ऑफकोर्स होगा आपका एक्यूट एंगल बाइसेक्टर और एक होगा ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर। सर चारों ही 90 डिग्री रहे तो, तो ठीक है, एंगल बाइसेक्टर तो होंगे ना दो। और आपको एक और बात ऑब्जर्व करने में रियलाइज होगी थोड़ी देर के बाद कि एंगल बाइसेक्टर्स हमेशा परपेंडिकुलर होते हैं।
एंगल बाइसेक्टर्स हमेशा परपेंडिकुलर होते हैं, आप ये प्रूव कर सकते हो बहुत आसानी से, बहुत टफ या बहुत चैलेंजिंग टास्क नहीं है। Geometrically we can very easily prove that. मेरा अभी मेजर कंसर्न ये है कि कभी भी दो पेयर, मतलब ये जो Straight Lines का पेयर है, इसमें हमेशा अगर ये कन्वर्ज होती हैं, कहीं से भी कहीं से भी इंटरसेक्ट करती हैं, तो इनके दो एंगल बाइसेक्टर्स निकलते हैं, एक एक्यूट एंगल का एंगल बाइसेक्टर और एक ऑब्ट्यूज एंगल का एंगल बाइसेक्टर। ये दो बातें याद रहेंगी क्या? इसी के साथ साथ अगर मैं काम की बात पर आऊँ तो यहाँ पर आपको ये सिखाने या समझाने की कोशिश की जा रही है। अच्छा, by the way angle bisector as a concept क्या होगा? एंगल बाइसेक्टर लोकस के कॉन्टेक्स्ट में कहेगा क्या? मैं कह रहा हूँ लोकस के थ्रू अगर निकालना चाहूँ, मतलब जब मैं फाइनली इसकी इक्वेशन तक पहुंचना चाहूंगा तो मैं क्या कहूंगा? मैं कहूंगा सर बड़ी सिंपल सी बात कि एंगल बाइसेक्टर मतलब कुछ नहीं, एंगल बाइसेक्टर मतलब कुछ नहीं, बड़ी सिंपल सी बात सर कि अगर एंगल बाइसेक्टर पे कोई भी पॉइंट है, उससे अगर आपने इस लाइन पर परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस और इस लाइन पर ड्रॉप किए गए पॉइंट की परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमेशा सेम होगी। क्या आप मेरा पॉइंट समझ पा रहे हो? एंगल बाइसेक्टर इस तरीके से ही तो बिहेव करेगा कि एंगल बाइसेक्टर मतलब लोकस ऑफ अ पॉइंट जहां से इसकी और इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमेशा सेम होगी। कहीं भी ले लो आप, मतलब सर मैंने let's say यहाँ पे ले लिया तो यहाँ से भी देखो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम होगी, क्योंकि चीज़ें सिमेट्रिकल है ना। आप समझो चीज़ें कि ये और ये ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं। कॉन्ग्रुएंट क्यों? क्योंकि सर ये एंगल और ये एंगल सेम हो गए, ये साइड हो गई आपकी कॉमन साइड, तो ये भी तो डिस्टेंस सेम होगी। तो ट्रायंगल आपने दोनों कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिया ना, और ट्रायंगल अगर कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिया तो बिल्कुल सर, मतलब तो बेसिक ज्योमेट्री है स्टूडेंट्स। ज्योमेट्री क्या है? लोकस निकालने के लिए, एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन निकालने के लिए मेरी जो कंडीशन रहेगी वो क्या रहेगी कि सर एक ऐसे पॉइंट का पाथ, वो पॉइंट इस पाथ पे ट्रैवल करे ऐसे कि उस पॉइंट से जब आप इन लाइंस पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करें तो वो डिस्टेंस सेम हो। आप खुद सोचो स्टूडेंट, जैसे मान लो मैं यहाँ पे एक पॉइंट ले लेता हूँ, है ना, तो इससे जब आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया ये, और जब आप इसने ये परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो ये दोनों लेंथ सेम होंगी। Are you all getting and understanding this particular statement without getting confused? और अगर ये बात आपको समझ आ रही तो यही सारी बातें यहाँ पर लिखी गई हैं। बस ये बात ज़रूर याद रखिएगा कि एंगल बाइसेक्टर्स हमेशा एक दूसरे पर अगर दोनों की बात करें तो परपेंडिकुलर होते हैं। आप ऐसे सोच लो ना, मतलब मैथमेटिकली अगर मैं प्रूव करूँ इस बात को तो आप ऐसे डाइजेस्ट कर लो, मतलब मैं ज़्यादा डिटेल में ज़्यादा गहराई में नहीं जा रहा, मैं तो आपसे बस ये कहना चाह रहा हूँ, आप समझो ये पूरा जोन कितना है सर, ये पूरा जो ओवरऑल रोटेशन है 360 डिग्री है, ये पूरा एक रिवॉल्यूशन 360 डिग्री है ना। अगर 360 डिग्री को मुझे चार हिस्सों में बांटना है, अगर 360 डिग्री को मुझे चार हिस्सों में बांटना है, और चार हिस्सों में भी ये बात बिल्कुल तय है सर कि ये हिस्सा और ये हिस्सा इक्वल होगा, I hope आप बात समझ पा रहे हो, और ये हिस्सा और ये हिस्सा इक्वल होगा, I hope आप बात समझ पा रहे हो, एंगल वर्टिकली अपोजिट। तो आप तो एक बात बताओ सर, आप तो बड़ी सिंपल सी बात बताओ, सोच के बोलना स्टूडेंट जो मैं कहने वाला हूँ, है ना, बहुत ध्यान से सुनना। मान लो ये पूरा एक एंगल है, इस पूरे एंगल को मैं कह देता हूँ अल्फा, कोई तकलीफ तो नहीं है? नहीं है सर। अच्छा, अगर ये पूरा एंगल अल्फा है तो ये एंगल कितना होगा? आप देखो ना, ये एक ही स्ट्रेट लाइन पर एंगल है तो ये अल्फा है तो ये कितना होगा सर? ये होगा 180 माइनस अल्फा। आप बात समझ पाए क्या? बिल्कुल सर समझ गए, ये हो गया 180 माइनस अल्फा। अब आप एक छोटी सी बात का जवाब दो, बहुत छोटी सी, बहुत सिंपल सी बात का जवाब दो कि अगर ये जो एंगल था सर, यहाँ पर ये जो एंगल था ये पूरा अल्फा था, तो ये जो है अगर ये एंगल बाइसेक्टर है तो ये कितना होगा सर? ये हो जाएगा अल्फा बाई टू। किसी भी स्टूडेंट को कोई तकलीफ नहीं है सर। अगर यहाँ पर ये भी एक एंगल बाइसेक्टर है तो ये कितना हो जाएगा? 180 माइनस अल्फा का हाफ, यानी कितना? 90 माइनस अल्फा बाई टू। अब मेरा आपसे बस ये कहना है, मेरा आपसे बस ये कहना है कि आप मुझे ढूंढ के इन दोनों एंगल्स का सम बता सकते हो। सर ये है 90 माइनस अल्फा बाई टू और ये है अल्फा बाई टू। जब सम किया तो अल्फा बाई टू से अल्फा बाई टू कैंसिल, तो ये जो दोनों एंगल Bisectors के बीच का सम आ रहा है या दोनों एंगल Bisectors के बीच का जो एंगल आ रहा है वो 90 है। I hope बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं हो गया। आप बस ये याद रखिए कि एंगल Bisectors जो ये होते हैं, दो बनते हैं, उनके बीच में कितने डिग्री का एंगल होता है? 90 degree, always, no matter what. Will you all remember that? ये दोनों बातें याद रखिएगा स्टूडेंट्स। इन्हीं पर आज सारी बातें हम करने वाले हैं, मतलब ये सारी बातें इन्हीं पर बेस्ड हैं, है ना। ये सब वही बातें लिखी गई हैं, आप ध्यान से एक एक करके इन्हें पढ़ लीजिए। अब जब मैं इस पॉइंट पर आने वाला हूँ, जब मैं आपसे इस फैक्ट पर बात करने वाला हूँ, इस फैक्ट पर, तो ये क्या फैक्ट है इसे समझेगा। आप बात समझो स्टूडेंट्स, अगर आपने एंगल बाइसेक्टर बनाया है ना, ये एक लाइन है और ये एक लाइन है, है ना, ये एक लाइन है, let's say A X plus B Y plus C, मैं इसे कह देता हूँ A one X B one Y plus C one is equal to zero. एक और स्ट्रेट लाइन है सर, ये है A two X plus B two Y plus C two is equal to zero. B two काफ़ी स्टाइलिश बन गया है ना। तो काम की बात हम ये करते हैं कि सर अगर एंगल बाइसेक्टर है तो कैसा बनेगा? एंगल बाइसेक्टर बड़ी सॉर्टेड सी कहानी है सर कि ये एंगल और ये एंगल सेम होंगे, ये बात तो आप समझ रहे हो ना। इसका क्या तात्पर्य है सर? इसका बड़ा इंपॉर्टेंट सा सिग्निफिकेंस ये कि इस पर लाई करने वाले किसी भी पॉइंट से, the locus of a point, इस पर लाई करने वाले किसी भी पॉइंट से जब आप इस लाइन पर परपेंडिकुलर डालें और जब आप इस लाइन पर परपेंडिकुलर डालें तो वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमेशा सेम आएगी। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? यानी कि सर अगर ये पॉइंट है let's say H comma K, हम शुरुआत एच कॉमा के से करते हैं, आखिर में एक्स कॉमा वाई रिप्लेस कर देते हैं। तो अब आखिर में जब करना ही है तो सर अभी कर लो आप, अभी ही मैं क्या रख लेता हूँ इसे एक्स कॉमा वाई। तो मैं आपसे बस ये पूछना चाहता हूँ कि आप मुझे सिखा सकते हो स्टूडेंट्स कि x कॉमा वाई एक पॉइंट है, इससे इस लाइन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगी? कैसी बात कर रहे हो सर, ये नहीं आता आपको। एक्स कॉमा वाई से इस लाइन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस बोलो, एक्स मतलब ये एक्स और वाई वेरिएबल हैं और ये एक्स कॉमा वाई एक पॉइंट होगा जिसे आप एच कॉमा कैसे रिप्लेस करते हो ना। तो एक्स कॉमा वाई जब यहाँ रखे तो A one X plus B one Y plus C one upon under root over A one square plus B one square. और इस पॉइंट से इसकी जो डिस्टेंस आएगी वो क्या होगी? A two X plus B two Y plus C two upon under root over A two square plus B two square. आप समझ पा रहे हो? और ये दोनों डिस्टेंस कैसी है सर? ये दोनों डिस्टेंस सेम है, ये दोनों डिस्टेंस सेम है। तो आप क्या कंक्लूड करोगे सर? आप लिखोगे ए वन एक्स, मतलब आप लिखते हैं A one X H plus B one K ऐसा करके, तो एच और के को आखिर में एक्स कॉमा वाई से रिप्लेस कर रहा है तो मैं पहले ही लिख दे रहा हूँ plus B one Y plus c one upon में ऑफकोर्स क्या, under root over under root over a one square plus of course b one square. Sir एक बात बताऊं, इसके ऊपर मॉड नहीं लगाओगे क्या? मॉड लगाना पड़ेगा ना, डिस्टेंस है स्टूडेंट्स, है ना। सिमिलरली अगर यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सर, ये आ जाएगा a two x plus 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 क्या sir, plus b two y plus of course c two divided by under root over a two square plus b two square, है ना। यहाँ पे मॉड लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि ऑलरेडी अंडर रूट है, वो पॉजिटिव ही रिटर्न करेगा। अब एक बात बताओ सर, अगर दोनों तरफ से मॉड हटा दिया, अगर दोनों तरफ से मॉड हटा दिया तो क्या बनेगा? जब दोनों तरफ से मॉड हटा दिया तो ये बनेगा, ध्यान से सुनना, a one x plus b one y plus c one upon under root over a square plus b square. तो मुझे किसी एक तरफ तो प्लस माइनस लगाना पड़ेगा ना, या तो यहाँ या यहाँ, तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा sir a two x plus b two y plus c two upon में of course under root over क्या, under root over a two square plus b two square. मेरा आपसे ये पूछना है कि सर ये प्लस माइनस का मतलब क्या, आप सोच पाए सर दो एंगल बाइसेक्टर्स हैं तो एक प्लस वाला होगा एक माइनस वाला। सर दो तो हैं, एक प्लस वाला और एक माइनस वाला, बट कौन सा कौन सा होगा, प्लस वाला कौन सा होगा, माइनस वाला कौन सा होगा, कौन सा angle bisector acute angle bisector होगा और कौन सा angle bisector obtuse angle bisector होगा, ये कैसे पता करेंगे? एक सेकेंड, थोड़ी सी कहानी लंबी है, पर अगर आपको मैं बस एक छोटी सी बात याद दिलाऊं तो आपको वो बात याद आ रही है जब हमने डिस्कस किया था कि कोई पॉइंट लाइन के किस सेगमेंट में लाई करता है। बस अगर मैं वही कंसेप्ट यूज़ करूँ ना और उससे डायरेक्ट आपको रिजल्ट शेयर करूँ तो रिजल्ट याद रखेगा। बाय the way अपने नोट्स में इस फैक्ट को नोट डाउन कर लीजिएगा कि ये होती है आपकी एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन। कौन सी लाइंस के, अगर दो लाइंस रही होती है आपकी a one x plus b one y plus c one और a two x plus b two y plus c two, अगर ये दो straight lines होती तो कुछ मत करो, उनके एक्स और वाई के कोफिशिएंट्स के स्क्वायर के सम के अंडर रूट से उन दोनों लाइंस को डिवाइड करके इक्वल रख दो। प्लस माइनस कब किसके लिए कैसे लेना है उस पर बात हम करने वाले हैं, पर पहले ये बातें आपने समझ ली क्या? ये बाय the way क्या है सर, ये है आपके एंगल बाइसेक्टर की क्या भाई इक्वेशन है ना, कोई दिक्कत तो नहीं? I hope यहां तक बातें समझ आई। ये कैसे बना ये भी समझे आप। अब हम बात करते हैं काम की बात पर। ये पूरा उसका कॉन्फ़िगरेशन है कि वो चीज़ें कैसे निकल कर आ रही हैं। मैं आपसे जो डिस्कस करना चाह रहा हूँ वो ये इस फैक्ट को समझ के रखेगा। पहले तो आप बस ये इंश्योर कर लेना कि आपके C1 और C2 positive हो। मतलब क्या है इसका, सुनिएगा ध्यान से। जैसे मान लो आपके पास एक इक्वेशन है two x plus three y minus six is equals to zero और एक है let's say two x plus five y plus seven is equals to zero. तो पहले तो आप ये इंश्योर करेंगे, ये पूरी प्रोसेस है, I am sharing the modus operandi कि आपको कैसे पता करना है कि एक्यूट एंगल या ऑब्ट्यूज एंगल, वो पता करने का तरीका मैं आपको सिखा रहा हूँ। पहले तो आप ये करेंगे स्टूडेंट्स कि आपके जो C2 और C1 या C1 C2 जो है वो दोनों पॉजिटिव बना लेना। तो पॉजिटिव ये एक प्रोसेस है, हाँ, इसे बस समझना। तो अगर इसे पॉजिटिव बनाना है तो इसमें से पूरा नेगेटिव साइन कॉमन ले लिया, तो सर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus two x minus three y plus six is equal to zero. अब ये भी पॉजिटिव है और ये तो पॉजिटिव था ही, two x plus five y plus seven is equal to zero. तो पहला चेक तो ये, पहला चेक तो ये कि आप क्या करेंगे स्टूडेंट्स, आपके जो सी वन, आपके जो सी वन और सी टू हैं, है ना, इन्हें क्या कर लेंगे आप, इन्हें बना लेंगे पॉजिटिव। क्या ये बात आप समझ पाए? पहली स्टेप। दूसरी स्टेप ये, अब बस सिंपल सा सॉर्टेड सा एक्सप्रेशन है। अब आप निकालोगे a one a two plus b one b two. अब आप निकालोगे क्या students, a one a two plus b one b two. अच्छा, ए वन ए टू मतलब क्या, माइनस टू इंटू टू, है ना। अब मैं क्या निकालूंगा स्टूडेंट्स, अब मैं निकालूंगा a one a two plus b one b two. सुनिएगा, इस पे बहुत कुछ डिपेंड करेगा। अब जैसे ही आपने निकाला a one a two b one b two, तो ए वन ए टू यानी minus two into two, minus two into two कितना, minus two into two minus four, और b one b two minus three into minus five, minus three into plus five कितना, माइनस फिफ्टीन, और ये क्लियरली माइनस नाइनटीन आ रहा है ना, नेगेटिव आ रहा है। अब जब ये a one a two b one b two आपका नेगेटिव आता है तो सुनिएगा ध्यान से, जो पॉजिटिव साइन वाला आपका, जो पॉजिटिव साइन वाला you know equation है वो आपका एक्यूट एंगल बाइसेक्टर होगा, और जो नेगेटिव साइन वाला होगा वो आपका क्या होगा, ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर। मतलब बस इतना याद रख लो कि इसका जो भी साइन है ना, इसका जो भी साइन है उसका, उसका, इसका जो भी साइन है वही ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर का साइन होगा। कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो? मैं फिर से समझाता हूँ, सुनना। देखो यहाँ पे a one a two b one b two positive आया ना, a one a two b one b two positive आया ना, तो उस केस में आपका नेगेटिव वाला एक्यूट एंगल बाइसेक्टर हुआ। मैं समझाता हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनो। यहाँ पे जैसे ही ये नेगेटिव आया, बस इतना सुनो, जैसे ही a one a two b one b two negative आया, तो अब सुनना, अगर आपसे कोई पूछे कि जो ऑब्ट्यूस, जो ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन बनेगी, जो ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन बनेगी वो क्या बनेगी, सुनना ध्यान से, इसमें और इसमें ही लगा लो सीधे सीधे। कैसे सुनेगा ध्यान से, हमने सी वन सी टू तो बना लिया, हम डायरेक्टली इसी पे लगाते हैं। हमने सी वन सी टू तो पॉजिटिव बना लिए। अब सुनिएगा ध्यान से, मैं क्या करने वाला हूं, इस पे बात करने वाला हूं, सुनना ध्यान से, बहुत काम की बात। पूरी इक्वेशन एज इट इज लिख दो, तो क्या लिख दो, minus two x minus three y plus six. ऐसी की ऐसी ये इक्वेशन इस तरफ रख दो, वो क्या है, two x plus five y plus seven. अब एक छोटा सा काम कर लीजिए, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन प्लस फोर कितना, थर्टीन। तो यहाँ पे लिख दीजिए डिनोमिनेटर में अंडर रूट थर्टीन। सुन रहे हो क्या आप लोग? सिमिलरली ट्वेंटी फाइव प्लस फोर कितना, ट्वेंटी नाइन, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए अंडर रूट में ट्वेंटी नाइन, सामने लगा दीजिए इक्वल। अब अब सुनना, बहुत काम की बात सुनना, बहुत काम की बात सुनना। आपका a one a two b one b two क्या आया, नेगेटिव, तो ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर भी वही होगा जो a one a two b one b two का साइन होगा, मतलब यहाँ पे आप क्या लगा देंगे, माइनस साइन। ये आपका क्या बन गया, ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर। मतलब एक्यूट कौन सा वाला होगा, प्लस वाला। समझ आया है नहीं स्टूडेंट्स? मैं इस पूरी कहानी को एक नॉर्मल फ्लो चार्ट में अगर आपको बॉयल डाउन करके दूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाओ, तो सुनिएगा इस पार्ट को बहुत ध्यान से सुनना। This holds the crux of this entire particular topic. काम की बात है, सुनिएगा। आपके पास एक इक्वेशन तो कौन सी है, a one x plus b one y plus c one is equal to zero, और एक इक्वेशन क्या है, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. पहली कंडीशन तो क्या, पहली कंडीशन तो जो भी आप करें मुझे नहीं पता, या तो यहाँ से माइनस कॉमन ले लें या ऐसे ले लें, या दोनों में से ले लें या दोनों में से ना लें, जैसे भी हालात हों, आप बस ये इंश्योर करिए कि सी वन और सी टू क्या हो, पॉजिटिव। तो पहली कंडीशन तो क्या है स्टूडेंट्स कि c one and c two should be positive, दोनों ही क्या होने चाहिए, पॉजिटिव। सर दोनों नेगेटिव हो तो बात नहीं बनेगी क्या? नहीं, आप तो दोनों को पॉजिटिव बनाइए, पहला काम तो ये। अब जैसे ही आपने C one C two positive लिया, सी वन सी टू को पॉजिटिव बनाया, अब आप क्या निकालेंगे सुनिएगा ध्यान से, अब आप निकालेंगे a one a two plus b one b two. अब आप क्या निकालेंगे, a one a two plus b one b two. अब मेरा जनरली मेरा याद रखने का तरीका है कि मैं ऑब्ट्यूज और एक्यूट को कैसे याद रखता हूँ, सुनिएगा ध्यान से। मैं ऑब्ट्यूज को होल्ड करता हूँ, ऑब्ट्यूज को फॉलो करता हूँ, कैसे सुनना, a one a two b one b two, अगर a one a two b one b two क्या है, नेगेटिव, सुनिएगा ध्यान से, अगर a one a two b one b two क्या है, नेगेटिव, तो ऑब्ट्यूज एंगल वाला जो एंगल बाइसेक्टर होगा ना वो नेगेटिव साइन वाला होगा और एक्यूट वाला क्या होगा, पॉजिटिव। क्या बात समझ आई आपको? और sir a one a two b one b two अगर होता पॉजिटिव तो जो पॉजिटिव साइन वाला एंगल बाइसेक्टर होगा ना वो ऑब्ट्यूज होगा, और जो नेगेटिव साइन वाला एंगल बाइसेक्टर होगा वो एक्यूट एंगल बाइसेक्टर होगा। बहुत कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो स्टूडेंट्स, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट तो नहीं हो रहा है? मैं एक और एग्जाम्पल लेके आपको समझाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको चीज़ें डाइजेस्ट हो जाएं। सुनिएगा ध्यान से, जैसे यहाँ पे लिखा है let's say four x minus three y plus let's say two is equals to zero, कोई दिक्कत तो नहीं, सुन नहीं है, है ना। इसी तरीके से जैसे यहाँ पे लिखा है let's say three x plus four y, है ना, मैं बस इसको थोड़ा ऐसा लेना चाह रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। जैसे कि यहाँ पे ले लेते हैं थ्री एक्स प्लस, है ना, three x let's say minus four y, बिल्कुल सही है ना, और ले लेते हैं let's say minus seven is equals to zero. Sir angle bisector की इक्वेशन चाहिए ना आपको, और एक्यूट और ऑब्ट्यूज अलग अलग पूछ रहा है ना, वैसे तो आप चाहते तो यहीं से बना देते प्लस माइनस लगा के, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। पर उसने मान लो पूछा स्पेसिफिकली कि एक्यूट एंगल निकालो या ऑब्ट्यूज एंगल निकालो, तो वो क्या होंगे उस बारे में बात करते हैं। देखना पहले तो सर ये बताओ सी वन और सी टू पॉजिटिव है क्या? नहीं सर, गड़बड़ हो रही है, तो इसको पॉजिटिव बनाओ। तो इसको पॉजिटिव बनाने के लिए negative positive positive, I hope आप दोनों पॉजिटिव हैं, I hope ये हाथों हाथ आप कर सकते हो। पहली बात तो इन दोनों को पॉजिटिव बना लेना। तो सर क्या आप दोनों पॉजिटिव हैं? हाँ sir, C one C two दोनों पॉजिटिव हैं। अब आप आंसर लिख दो, आप आंसर लिख दो। आंसर क्या है सर? दो बातें, एक एक्यू, एक एंगल बाइसेक्टर होगा four x minus three y plus two divided by four का स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन, सिक्सटीन प्लस नाइन कितना, ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट फाइव है ना, इज इक्वल टू ये कितना है sir, minus three x plus four y plus seven divided by minus three x minus three का स्क्वायर नाइन प्लस सिक्सटीन कितना, nine plus sixteen twenty five, twenty five का अंडर रूट फाइव है ना। और एक बार वापस की इक्वेशन लिख दो but with a negative sign, तो क्या सर फोर एक्स है ना, सुनिएगा ध्यान से, minus three y plus two divided by of course five, पर ये फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा तो does not make any sense कि मैं लिखूं। और इसके आगे क्या लगा देता हूँ, नेगेटिव साइन, तो नेगेटिव साइन लगाया तो क्या three x Minus four y minus seven. मेरा आपसे बस ये कहना है, पहले तो ये फाइव हटा दूँ तो कोई दिक्कत तो नहीं है स्टूडेंट्स। मेरा बस आपसे कहना है कि सर इसमें से कौन सा एक्यूट और कौन सा ऑब्ट्यूज ये कैसे निकालेंगे, कौन सा एक्यूट और कौन सा, आई होप आप भूले नहीं हो। ये आपका वो पॉजिटिव साइन था, मैंने इसके आगे क्या साइन यूज किया था, पॉजिटिव, और ये कौन सा था, नेगेटिव साइन वाला, याद है ना आपको। अब आप एक बात बता दो स्टूडेंट्स मुझे बस, A one A two plus B one B two क्या आ रहा है? सर आप ध्यान से देखो, फोर इंटू थ्री कितना, माइनस ट्वेल्व, आपको दिख रहा है ना, रिपीट, फोर इंटू थ्री कितना, माइनस ट्वेल्व, और माइनस थ्री इंटू फोर कितना, minus twelve, minus twelve plus minus twelve यानी कितना, माइनस ट्वेंटी फोर, यानी कितना आ रहा है, नेगेटिव। आपको बात समझ आ रही है, ये आ रहा है नेगेटिव। अब जो इसका साइन होता है वही ऑब्ट्यूज एंगल वाले बाइसेक्टर का साइन होता है। हमने नेगेटिव साइन यहाँ यूज किया था ना, तो ये जो इक्वेशन बन रही है ना स्टूडेंट्स, ये जो इक्वेशन बन रही है ये आपकी है ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर की। आई होप आपको समझ आ रहा है। और सर पता चल गया कि ये ऑब्ट्यूस है तो दूसरा वाला तो पता ही चल ही जाएगा ना कि ये क्या है। सर ये वाला कौन सा है, ये जो है आपकी ये है एक्यूट, एक्यूट की स्पेलिंग में गलत लिख रहा हूँ, एक्यूट एंगल बाइसेक्टर। बहुत कंफ्यूजिंग तो नहीं हो रही है सर ये बातें? अच्छा, इन सारी बातों से भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी एक और बात, एक और बहुत ज़रूरी बात कि मेरा आपसे बस ये कहना है, बहुत ध्यान से सुनिएगा कि सर बस ये खत्म हो जा रहा है क्या? नहीं, आप थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हो। थ्री एक्स को इधर ले आओ, फोर वाई को भी इधर ले आओ, सेवन को भी इधर ले आओ, सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो। तो सिंप्लीफाई करके क्या आ जाएगा, थ्री एक्स इधर आया तो सेवन एक्स है ना, फोर वाई इधर आया तो कितना, minus I think seven y, और ये कितना आ जा रहा है, माइनस फाइव, सही लिख रहा हूँ ना? हाँ। और इससे सिंप्लीफाई किया तो four x minus three x कितना, एक्स माइनस फोर वाई आया तो प्लस वाई, और ये आ जाता है सेवन प्लस टू नाइन। तो ये जो दो इक्वेशंस बनी ना, ये तो है आपकी क्या, एक्यूट एंगल बाइसेक्टर की, और ये है आपकी ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर। किसके, इसके और इसके। क्या अब आपको ये कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हुआ? क्या अब आपको क्लैरिटी है स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या करना है सर? पहले तो C1 और C2 को पॉजिटिव बना लेना है, और A1 A2 B1 B2 का साइन डिसाइड करेगा कि वो क्या होगा, वो वही वाला होगा जो A1 A2 B2 B2 का साइन है, वो ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर भी वही होल्ड करेगा। इस तरीके से मैं जनरली इसे याद रखता हूँ। तो आई होप ये प्रोसेस आप भी इस तरीके से फॉलो करेंगे और भूलेंगे नहीं। क्या ये बात आपको अच्छे से डाइजेस्ट हो गई? ये बात अगर समझ आई तो एक और तरीका कंसेप्ट आता है जिसे कहते हैं सर कि अगर मुझे पता करना है, अगर मुझे पता करना है कि सर कौन से वाले जोन में, कौन से वाले सेक्शन में वो कौन सा वाला बाइसेक्टर है जो किसी पर्टिकुलर पॉइंट वाले जोन को फॉलो करता है। क्या कह रहे हो सर, कुछ समझ नहीं आ रहा है। बात सुनिएगा ध्यान से स्टूडेंट्स, मैं आपसे ये बात कहना चाह रहा हूँ, प्लीज इस बात को समझो। पहले तो एक काम करो, आप इसे पढ़ लो अच्छे से, आप इसे अच्छे से समझ लो। अगर आपको समझ आ जाए तो अच्छी बात है, वरना मैं तो एक्सप्लेन कर ही रहा हूँ। एक बार पढ़ लो तुम खुद से।
सर ये तो बहुत अजीब अजीब सी नज़र है, क्या क्या थ्योरी लिखी हुई है। मेरा कहना है बिल्कुल सही कह रहे हो आप। तो सर इसको किसी आसान तरीके से नहीं समझ सकते क्या? समझ सकते हैं। सुनो, एक एग्जाम्पल लेते हैं। पहले हम समझते हैं कि एग्जैक्टली मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। सुनना ध्यान से आपके पास, जैसे मान लो आपके पास वही इक्वेशन है ना, two x plus three y minus seven is equal to zero, और एक है आपके लिए से three x minus four y plus two is equal to zero. काम की बात है, सुनना ध्यान से स्टूडेंट। मान लो मुझे पॉइंट एक पता करना है वन कॉमा टू, एक पॉइंट है let's say one comma two, ये मुझे पता करना है। ये वन कॉमा टू मुझे इस तरीके से पता करना है, काम की बात सुनिएगा, कि ये कौन से रीजन में फॉल करता है। कौन से रीजन मतलब, मतलब ऑफ कोर्स ये दो straight lines हैं, अब इनके एंगल बाइसेक्टर्स हैं, है ना। तो एक तो आपका ऑब्ट्यूज एंगल वाला बाइसेक्टर, एक एक्यूट एंगल वाला बाइसेक्टर है। तो ये कौन से वाले बाइसेक्टर के रीजन में फॉल करती है, कौन, वन कॉमा टू, ये कैसे पता करेंगे आप, समझ पा रहे हो क्या? या उल्टा क्वेश्चन ऐसा आ जाए, क्वेश्चन कैसा आ जाए कि सर जिस रीजन में वन कॉमा टू फॉल कर रहा है ना, जैसे यहाँ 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 यहाँ, मुझे नहीं पता कहाँ भी, उस रीजन वाले एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन लिखो। क्वेश्चन समझ आ रहा है आपका? मान लो वन कॉमा टू यहाँ है, मुझे नहीं पता, बस मैं कह दे रहा हूँ आपको थोड़ी देर के लिए कि जैसे वन कॉमा टू लेट्स से यहाँ पर है, तो वो आपसे पूछ रहा है जिस रीजन में वन कॉमा टू है ना, उस रीजन वाले एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन बताओ। क्या आपको क्वेश्चन समझ आया? बहुत आसान है, सुनना ध्यान से। पहले तो आप इसमें वन कॉमा टू पास करो, इसमें वन कॉमा टू पास करो फटाफट स्टूडेंट्स, देखो क्या आ रहा है। तो वन पास किया तो टू है ना, या जरा है टू प्लस टू पास किया तो कितना, टू इंटू थ्री सिक्स, और ये माइनस सेवन। जल्दी से सोच के बताओ, six plus two eight, eight minus seven कितना, एट माइनस सेवन पॉजिटिव है ना, तो ये कितना आ रहा है पॉजिटिव। बस मुझे इतना जाना है positive negative. Same one comma two यहाँ पास किया तो वन इंटू थ्री कितना, थ्री, फोर इंटू टू कितना माइनस एट, और ये plus two, three plus two six, six minus eight negative. आप बात समझ रहे हैं स्टूडेंट्स, ये क्या आ रहा है, ये आ रहा है नेगेटिव। अब इस बात को ध्यान से सुनना सर, हमने जब वन कॉमा टू यहाँ पास किया तो ये आया पॉजिटिव, वन कॉमा टू यहाँ पास किया तो ये आया नेगेटिव। ये दोनों के सिग्नेचर कैसे आए सर, ये दोनों अपोजिट साइन के आए। जब ये दोनों अपोजिट साइन के आए ना, जब ये दोनों अपोजिट साइन के आए ना, तो जो एंगल बाइसेक्टर आप लिखोगे ना, कौन सा वाला सुनना, एंगल बाइसेक्टर क्या लिखेंगे sir, two x plus three y minus seven divided by, कुछ ज़्यादा सी वन सी टू के साइन की चिंता करने की जरूरत नहीं, आप तो बस इसको कैसे डिवाइड कर दो, अंडर रूट ओवर टू का स्क्वायर फोर, थ्री का square nine, nine plus four कितना थर्टीन, इज इक्वल टू, इधर वाले में क्या आ जाता है, वो आ जाता three x minus four y plus two divided by वही थ्री और फोर, तो क्या बन जाएगा फाइव। अब बस ये बता दो वन कॉमा टू रखने पे इसका और इसका साइन क्या आया था सर, अपोजिट। अपोजिट मतलब एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, जब अपोजिट आएगा ना तो इसके आगे भी क्या लगा देना है, नेगेटिव। ये कौन सा एंगल बाइसेक्टर है सर, ये ये वाला एंगल बाइसेक्टर है, ये वो वाला एंगल बाइसेक्टर है जिस रीजन में वन कॉमा टू लाई करता है। बहुत कंफ्यूज तो नहीं हो गए स्टूडेंट्स, क्या ये बात आपको समझ आई? मतलब आप क्या कहना चाह रहे हो सर, मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, मान लो अगर कोई पॉइंट दिया होता, मैं एक पॉइंट लेट्स से मुझे दो सेकंड दो, मुझे सोचने दो कि पॉइंट मैं लेता हूँ। जैसे अगर मुझे कोई पॉइंट दिया होता, लेट्स से मैं ले लेता हूँ हम्म, मैं लेट्स से ले लेता हूँ फोर कॉमा माइनस वन, है ना। मान लो मैंने कोई पॉइंट लिया फोर कॉमा माइनस वन, मुझसे कोई पूछे sir four comma minus one जिस रीजन में लाई करता है उस वाला एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन बताओ। तो अगर फोर कॉमा माइनस वन लिया ना तो सुनना ध्यान से, पहले तो फोर कॉमा माइनस वन यहाँ पास किया तो देखो क्या हो रहा है, फोर इंटू टू कितना, ये हो जा रहा है eight, minus one into three minus three और ये माइनस सेवन, है ना, कुछ तो नेगेटिव हो रहा है और यहाँ पे भी रखेंगे तो ज़्यादा फायदा नहीं हो रहा है। तो फोर कॉमा वन की जगह मैं एक और थोड़ा अच्छा एग्जाम्पल लेता हूँ, फोर कॉमा माइनस वन की जगह और बड़ा नंबर ले लेता हूँ। लेट्स से मैं ले लेता हूँ टेन कॉमा माइनस वन, कोई दिक्कत तो नहीं, बस ले रहा हूँ अभी, ध्यान से सुनना स्टूडेंट्स। टेन कॉमा माइनस वन लेने से क्या होगा बात करेंगे, सुनना काम की बात। जैसे ही लिया टेन कॉमा माइनस वन तो सुनना, टेन इंटू टू कितना सर ट्वेंटी, माइनस वन लिया तो कितना हो जा रहा है माइनस थ्री और ये हो जा रहा है माइनस सेवन। आई होप आपको बात समझ आ रही है। Sir twenty minus ten, ten यानी क्या पॉजिटिव, तो ये आता है पॉजिटिव। अच्छा सर टेन कॉमा माइनस वन यहाँ रखो तो टेन इंटू थ्री कितना थर्टी, माइनस वन रखा तो plus four plus two, sir ये भी आ रहा है पॉजिटिव। या तो दोनों पॉजिटिव आएंगे या दोनों नेगेटिव आएंगे। मतलब देखो वन कॉमा टू के केस में दोनों ऑपोजिट साइन के आए थे, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। अगर दोनों ही नेगेटिव आ जाते या दोनों ही पॉजिटिव आ जाते, मतलब साइन कैसा है इस केस में सर, साइन है सेम। ये कैसा साइन आ गया, ये आ गया सेम साइन, आप समझ रहे हो ना। इन दोनों का जो साइन आया इसका और इसका वो कैसा आया सेम साइन, आप समझ रहे हो। लेकिन वन कॉमा टू के केस में ये और ये, ये और ये जो मिला था आपको, ये कैसा साइन था, ये था ऑपोजिट साइन। I hope अभी तो मैं आपको बस एक एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ, फिर फ्लो चार्ट बना के बता भी दूंगा कि एग्जैक्टली क्या होता है। तो ये दोनों कैसे आए थे अपोजिट साइन के, तो हमने क्या ले लिया था एंगल बाइसेक्टर में नेगेटिव साइन। किस बात के लिए कि सर वन कॉमा टू जिस रीजन में कंटेन होता है ना उस रीजन वाले एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन होती है। आप समझ पा रहे हो जो मैं कहना चाह रहा हूँ, यानी मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, प्लीज इस बात को ध्यान से सुनो स्टूडेंट्स। टेन कॉमा माइनस वन जो भी रीजन होगा वो फॉर्चुनेटली वो रीजन होगा जहां पे यहाँ कहीं होगा बेसिकली टेन कॉमा माइनस वन कहाँ पे, या तो यहाँ या यहाँ, जैसे मैं मान लेता हूँ यहाँ कहीं है। सर यहीं क्यों माना, क्योंकि आप बात समझो, जब आपका टेन कॉमा माइनस वन रखा ना आपने तो दोनों साइन सेम आए, चाहे दोनों पॉजिटिव चाहे दोनों नेगेटिव, दोनों सेम आए ना। और अगर दोनों सेम आए तो आप कौन सा एंगल बाइसेक्टर लोगे sir, this equals to this, but फिर नेगेटिव साइन मत लेना, प्लस साइन लेना। मतलब अगर सेम साइन हो तो प्लस वाला और अपोजिट साइन हो तो माइनस वाला। बहुत कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो? मतलब इस वाले एंगल बाइसेक्टर की जो इक्वेशन होती, इस वाले एंगल बाइसेक्टर की जो इक्वेशन होती वो क्या होती सर, वो भी यही होती, क्या two x plus three y minus seven upon under root thirteen is equal to कितना three x minus four y plus two upon five. लेकिन इस बार में माइनस साइन नहीं लगा था, प्लस साइन लगा था, क्योंकि ये दोनों सेम साइन के थे। बहुत कंफ्यूजिंग तो नहीं हो रहा है स्टूडेंट्स? अगर मैं इस बात को आपको बॉइल डाउन करके दूं, अगर मैं फाइनल आपको चीज समझाऊं तो सुनिएगा ध्यान से। जैसे मान लो आपकी दो इक्वेशंस हैं, a one x plus b one y plus c one is equal to zero. दूसरी स्ट्रेट लाइन है a two x plus b two y plus c two is equal to zero. और आपसे पूछा है आप वो वाले एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन लिखो जो उस रीजन में है जहां पे अल्फा और बीटा है। आप समझ पाए, ये दोनों स्ट्रेट लाइन है और इन दोनों स्ट्रेट लाइन का मुझे एक एंगल बाइसेक्टर बनाना है, मुझे वो वाला एंगल बाइसेक्टर चाहिए जिस रीजन में अल्फा कॉमा बीटा है। ये इस तरह का क्वेश्चन है। क्या आपको क्वेश्चन समझ आया? तो आप बस ये करिए, आप बस ये करिए, सबसे पहला काम तो सुनिए ध्यान से, आप ये करिए कि आप निकालिए a one alpha plus b one beta plus c one, है ना। और आप क्या निकाल लीजिए, आप निकाल लीजिए क्या, a two alpha plus b two beta plus c two. आप सोच के देखो, अगर दोनों सेम साइन के होंगे, अगर दोनों सेम साइन के होंगे, मतलब या तो दोनों पॉजिटिव या दोनों नेगेटिव, तो इनका प्रोडक्ट क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो। आप बात समझ पा रहे हो। और अगर दोनों ऑपोजिट साइन के होंगे तो इनका प्रोडक्ट क्या होगा, नेगेटिव। तो यहाँ से दो बातें आ रही हैं स्टूडेंट्स, क्या बातें आ रही हैं, या तो ये दोनों क्या होंगे, प्रोडक्ट पॉजिटिव, या फिर इनका प्रोडक्ट क्या होगा, नेगेटिव। प्रोडक्ट पॉजिटिव होना मतलब दोनों सेम साइन के, प्रोडक्ट नेगेटिव होना मतलब दोनों ऑपोजिट साइन के। आई होप आपको बातें याद हैं। अगर प्रोडक्ट नेगेटिव हुआ तो आप कौन सा वाला एंगल बाइसेक्टर लेना, नेगेटिव साइन वाला। और अगर प्रोडक्ट पॉजिटिव हुआ तो कौन सा वाला एंगल बाइसेक्टर लेना, पॉजिटिव साइन वाला। पॉजिटिव साइन वाला एंगल बाइसेक्टर वो एंगल बाइसेक्टर होगा जो उसको कंटेन करेगा, अगर प्रोडक्ट पॉजिटिव हुआ तो। नेगेटिव साइन वाला एंगल बाइसेक्टर वो एंगल बाइसेक्टर होगा जो उसको कंटेन करेगा अगर इन दोनों का प्रोडक्ट नेगेटिव हुआ तो। क्या बात याद रहेगी? मतलब आपके एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन दोनों ही केस में क्या लिखोगे आप, इस वाले केस में जब आपको ये वाला केस सोचना है तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे sir a one x plus b one y plus c one upon में ऑफकोर्स क्या, under root over a one square plus b one square. लेकिन सर क्या है साइन आपका, इन दोनों का जो प्रोडक्ट निकाला वो पॉजिटिव आया, मतलब इसमें पॉजिटिव साइन ही रखना, मतलब यहाँ पे आप a two x plus b two y plus c two उसी इक्वेशन को बस इसके कोफिशिएंट्स के स्क्वायर के सम के अंडर रूट से डिवाइड कर देना। क्या ये बात आपको समझ आई? बस नेगेटिव साइन वाले केस में यही equation but with a negative sign लिख लेना। क्या ये फ्लो चार्ट आपको समझ आया? बस भूलना मत, मैं अगर कंफ्यूजन हो रही तो लिख देता हूँ। इस वाले केस में a one x plus b one y plus c one upon of course under root over a one square plus b one square will be equal to negative of क्या, negative of a two x plus b two y plus c two upon under root over a two square plus b two square. खैर इतना डिटेल में iit jee नहीं पूछेगा, इतना कॉम्प्लिकेट करके iit jee नहीं पूछेगा। पता है iit jee कैसे पूछेगा? वो चेक तो करेगा आपको ये आता है नहीं आता, पर किसी और तरीके से। जैसे मान लो एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, जैसे मान लो आपको एक इक्वेशन दे दी जाए, है ना, क्या two x plus three y minus seven is equal to zero, और लेट्स से बोल दिया जाए seven x plus eight y minus two is equal to zero, और वो आपसे बोल दे कि सर वो वाला एंगल बाइसेक्टर बनाओ, वो एंगल बाइसेक्टर बनाओ जो ओरिजिन को कंटेन करता है।
सर वो एंगल बाइसेक्टर बनाओ जो ओरिजिन को कंटेन करता है। तो वही बात, ये अल्फा और बीटा है, अल्फा बीटा यहाँ पास किए तो जीरो जीरो, ये क्या बना माइनस सेवन, जीरो जीरो तो ये क्या बना माइनस टू, माइनस माइनस क्या हो गया पॉजिटिव, और अगर ये पॉजिटिव हुआ तो एंगल बाइसेक्टर आपको लिखते आ रहा है। सर जीरो कॉमा जीरो को पॉजिटिव साइन वाला एंगल बाइसेक्टर कंटेन करेगा, मतलब this upon under root over two square plus three square will be equal to plus positive positive will be equal to this upon under root over seven square plus eight square, that's it. मतलब ओरिजिन को, ओरिजिन को कंटेन करने वाले सेक्शन का अगर एंगल बाइसेक्टर निकालना है तो आपको क्या करना है, बस इन कांस्टेंट टर्म्स का प्रोडक्ट देख लेना है। अगर वो पॉजिटिव है तो प्लस साइन वाला एंगल बाइसेक्टर ले लेना, अगर वो नेगेटिव है तो नेगेटिव साइन वाला एंगल बाइसेक्टर ले लेना। कोई दिक्कत, कोई डाउट, क्या है सारे कंसेप्ट समझ आए? बस यही बातें यहाँ पर लिख कर दी गई हैं, अगर आप समझ पाए तो। वही बातें जो अभी तक मैंने समझाने सिखाने की कोशिश की गई, देखो जरा वही लिखा है, सब सेम बातें हैं। I hope आपको याद रहेगा। ये भी वही बात है यहाँ पर जो लिखी गई है, ये भी वही बात है, अगर आप ठीक से देख पाओ तो सेम वही बात। और ये वही बात है जो आपकी ओरिजिन को लेकर लिखी गई है यहाँ पर। I hope आपको याद रहेगा ये फैक्ट, ये स्टेटमेंट, ये सारे कंक्लूजन्स। और अगर ये कंक्लूजन्स याद रहेंगे तो मैं कहता हूँ ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो, ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो, आपके सारे मुगालते दूर हो जाएंगे, आपकी हर एक अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो जाएगी हर एक क्वेश्चन को लेकर कि चीज़ें कैसे निकलती हैं। पहला क्वेश्चन सर, पहले तो ये दोनों इक्वेशंस हैं। जब बात आती है ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर या एक्यूट एंगल बाइसेक्टर की, तो जीवन आसान तब बनता है सर जब आपके C1 और C2 दोनों पॉजिटिव हो। हमने तो ये सीखा है। तो इक्वेशन क्या है, four x plus three y minus six है ना, तो मैं उसे क्या बना लूंगा, minus four x minus three y plus six is equal to zero. I hope आप समझ रहे हो, है ना, minus four x minus three y plus six. और यहाँ पे क्या इक्वेशन दी गई है, ये दी गई है five x plus twelve y, five x plus twelve y plus nine is equal to zero. I hope आपको ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर पता है कि हम क्या फॉलो करते हैं। सर अब आपके सी वन और सी टू तो पॉजिटिव है, ये प्लस सिक्स है और ये प्लस नाइन है, आप क्या करना है, I hope आपको याद होगा। अब हम निकालते हैं a one a two b one b two. तो ए वन ए टू मतलब मैं निकालूंगा माइनस फोर इंटू ऑफकोर्स कितना five plus b one b two यानी माइनस थ्री इंटू ऑफकोर्स कितना ट्वेल्व। जरा सोच के बताओ स्टूडेंट्स क्लियरली, ये भी नेगेटिव ये भी नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव दोनों को ऐड किया तो क्या नेगेटिव, तो ये आ जाएगा नेगेटिव। सर आपका a one a two b one b two क्या आया नेगेटिव। अब मुझे जो याद है वो ये कि अगर ये नेगेटिव आया है तो जो आपके एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन लिखते हो उसमें दो साइन आते हैं प्लस माइनस, तो जो माइनस साइन वाला होगा वो ऑब्ट्यूज होगा और जो प्लस साइन वाला होगा वो एक्यूट होगा। याद करो इतना सा एक क्वेश्चन है। तो सर ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर कौन सा होगा? सर ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर सुनना ध्यान से, यही इक्वेशन लिखो, क्या minus four x, I am really sorry, minus four x minus three y plus six divided by, divided by what, ध्यान से सुनना, माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस नाइन कितना ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का under root five is equal to, मैं साइन लगा रहा हूँ अभी थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ये क्या आ रहा है सर, ये आ रहा है फाइव एक्स है ना, plus twelve y plus nine divided by five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व का square one forty four, one forty four plus twenty five is one sixty nine, one sixty nine का रूट थर्टीन, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थर्टीन। ये याद रखना ट्वेल्व फाइव और थर्टीन एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, जैसे थ्री फोर और फाइव होता है। अब प्लस साइन लगाऊं या माइनस, दोनों लगाओ, पहले माइनस लगा लो। माइनस क्यों लगा लो सर? क्योंकि जब आप इसका साइन माइनस पाते हो तो माइनस साइन वाला जो आपका एंगल बाइसेक्टर होता है वो होता है ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर। आप समझ पाए क्या? और जैसे इसकी जगह प्लस लगा दोगे तो क्या आ जाएगा एक्यूट। बस अब आपको सिंप्लीफाई करके सॉल्व करना है, कैसे, इसे यहाँ मल्टीप्लाई कर देना, इसे यहाँ सिंप्लीफाई कर देना, आपका ऑब्ट्यूज और एक्यूट बन जाएगा। मैं फिर से दोहरा दूं अगर भूल रहे हो तो, जो A one A two B one B two का साइन होता है वही ऑब्ट्यूज एंगल बाइसेक्टर वाला भी सिग्नेचर यूज करना है आपको माइनस। अगर यहाँ नेगेटिव तो यहाँ भी नेगेटिव, अगर ये पॉजिटिव होता है तो ये भी पॉजिटिव, किसमें, ऑब्ट्यूज में। और जस्ट इसका अपोजिट क्या होता है, एक्यूट। ये सब तब सोचेंगे जब आपका सर क्या, जब आपका सी वन सी टू क्या हो, पॉजिटिव। क्या आपको याद है सर? याद है। अच्छा इसके अलावा अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं वन कॉमा टू वाले बाइसेक्टर की, तो सर वन कॉमा टू ढूंढना है ना, तो क्या करेंगे सोच के देखो। सर पहले तो वन कॉमा टू यहाँ पास कर दूं, वन कॉमा टू पास किया तो सुनना, जैसे ही वन कॉमा टू पास किया तो वन इंटू फोर कितना, फोर, सुन रहे हो आप लोग, टू इंटू थ्री कितना, सिक्स है ना, और ये कितना, minus six. Similarly one comma two यहाँ पास किया तो कितना आ जा रहा है, फाइव, पॉजिटिव आएगा बेसिकली, फिर भी अगर आपको लिखना है तो लिख लो ट्वेंटी फोर और प्लस कितना नाइन है ना। अब आप खुद समझो, ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, तो इनका प्रोडक्ट क्या, पॉजिटिव, इनका प्रोडक्ट पॉजिटिव, इनका प्रोडक्ट पॉजिटिव, तो आप इसका एंगल बाइसेक्टर लिख दो। एंगल बाइसेक्टर क्या हो जाएगा सर, एंगल बाइसेक्टर होगा फोर एक्स, वही plus three y minus six divided by of course कितना था फाइव इज इक्वल टू, यहाँ पे क्या लिख लो आप, अभी सिग्नेचर हम लगाएंगे पर पहले लिख लो आप five x plus twelve y plus nine divided by thirteen. अच्छा यहाँ पे सी वन सी टू की चिंता नहीं करनी है क्या सर? नहीं करनी है, इस वाले केस में सी वन सी टू नहीं लिखना है, ऑब्ट्यूज और एक्यूट में ध्यान रखना है। अब मैं पॉजिटिव साइन लगाऊं या नेगेटिव, याद करो स्टूडेंट्स इसका क्या साइन आ रहा है, पॉजिटिव, तो यहाँ भी क्या लगा दो, पॉजिटिव। बात खत्म। क्या आपको ये बात समझ आई? बिल्कुल आई। अच्छा सर चौथा क्वेश्चन क्या है, सुनिएगा ध्यान से, फोर्थ क्वेश्चन है इसका, सुनिएगा ध्यान से। आप वो एंगल बाइसेक्टर निकालो जो सेक्शन जीरो कॉमा जीरो कंटेन करता है। जैसे ही जीरो रखा तो देखो जीरो जीरो से कैंसिल, तो ये क्या आता है नेगेटिव, जीरो जीरो रखा तो आता है positive, positive into negative negative, तो जीरो कॉमा जीरो के लिए यही वाला angle bisector but with a negative sign. तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इस वाले क्वेश्चन का आंसर होगा four x plus three y minus six divided by five is equal to minus sign के साथ आप लिखोगे five x plus twelve y plus nine divided by thirteen. इसका रहा ये आंसर, इसका रहा ये आंसर। आई होप आप बात समझ पाए। और इसी तरीके से ये जो आंसर था ये आपके फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर था, और जो सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा जो कि होगा ऑफकोर्स आपका एक्यूट एंगल बाइसेक्टर, वो यही वाला होगा, बस यहाँ पे क्या जाएगा प्लस साइन। आई होप एक बेहतरीन सी अंडरस्टैंडिंग आपके डेवलप हो गई और कई सारे स्टूडेंट्स का ये आंसर आ गया था। बस ये इसलिए करवाया है, ऑल्दो ऐसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे, आएंगे आपके एग्जाम में, शायद इसके जैसा कुछ कहीं ना कहीं, मतलब ये आएंगे पर सिर्फ यही आएंगे ऐसा नहीं, और बस इतना सा आ जाए ऐसा नहीं, अच्छा घुमा फिरा के आएगा, बहुत सारी चीज़ें डालेंगे वो, ये भी डालेंगे और भी कुछ कुछ डालेंगे, बहुत कुछ उस क्वेश्चन में होगा।
और उस तरीके से आपसे एक्सपेक्टेड होगा कि आप सॉल्व करें। पर फिर भी मेरा मोटिव यह था इस क्वेश्चन को रखने के पीछे कि हम सीख पाएँ कि इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। एंगल बाइसेक्टर को लेकर स्टूडेंट जनरली कंफ्यूज रहते हैं, तो बस सिखाना मैं ये चाह रहा था आपको कि आप ये समझ पाएँ कि देखो एंगल बाइसेक्टर निकालना बहुत टफ टास्क नहीं है, बस बारीकियाँ क्लियर हो। बारीकियाँ मतलब अगर मैं सारी बातों को बॉयल डाउन करूँ, अभी सारे फैक्ट्स को बॉयल डाउन करूँ, इस क्वेश्चन पे हम आ रहे हैं तो दो बातें आती है स्टूडेंट्स। एक तो इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि आपको क्या निकालना होता है, एक्यूट या ऑब्ट्यूस, और एक क्या निकालना होता है रीजन वाला कि अल्फा बीटा जिस रीजन में है उस रीजन का आप एंगल बाइसेक्टर निकालो। तो जब एक्यूट या ऑब्ट्यूस पूछे तो पहली कंडीशन तो क्या सर, पहली कंडीशन C1 और C2 का क्या कर दो, सेम साइन कर दो। I am really sorry, same sign नहीं, C1 और C2 को क्या कर दो, पॉजिटिव। उसके बाद आप क्या निकाल लो, उसके बाद आप निकाल लो A1 A2 plus B1 B2। अब जो भी A1 A2 B1 B2 का साइन है, जो भी A1 A2 B2 B1 B2 का साइन है, वही साइन किसका होगा, वही साइन आपके ऑब्ट्यूज एंगल, वही साइन वाला कौन सा होगा आपका obtuse angle bisector. I hope मैं ऐसे याद रखना हूं तो ऐसे ही आप भी याद रख लें, जल्दी से हो जाएगा। अच्छा सर, अगर कोई पूछे अल्फा बीटा को जिस रीजन ने कंटेन किया है, अल्फा बीटा जिस रीजन में कंटेंड है वही रीजन वाला एंगल बाइसेक्टर बनाओ, तो पहले से आप क्या निकाल लो, आप अल्फा बीटा रख के वैल्यू निकाल लो। तो आप क्या निकाल लो, वही A one alpha plus B one alpha plus B one beta plus C one, वैसे अल्फा और बीटा रख के दोनों वैल्यू निकालो। तो वो जो दोनों वैल्यूज आएंगी वो डिपेंड करेगा कि क्या होगी। अगर वो पॉजिटिव रही तो पॉजिटिव रीजन, पॉजिटिव साइन वाला आपका एंगल बाइसेक्टर होगा अल्फा बीटा कंटेन करने वाला, और अगर वो दोनों वैल्यू नेगेटिव आई, मतलब इन दोनों का प्रोडक्ट नेगेटिव आई, तो वो नेगेटिव साइन वाला आपका एंगल बाइसेक्टर, इसका एंगल बाइसेक्टर होगा। इतने सॉर्टेड से दोनों एक्सप्रेशन हैं जो I hope आप याद रखोगे, भूलोगे नहीं। I hope ये साइन लैंग्वेज आपको समझ आ रही है। इसी के साथ साथ अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि ये रहा आपके सामने। जरा इस क्वेश्चन को पढ़ो स्टूडेंट्स, क्या लिखा हुआ है, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत मजेदार और अच्छा क्वेश्चन है। वो क्या कह रहा है, पहले हम क्वेश्चन समझ लेते हैं। X plus y is equals to zero is the is the angle bisector of the angle containing this point for this line and this line. कितना आसान ये क्वेश्चन है अगर आप बारीकियां समझते हो तो। अरे ये वही तो क्वेश्चन है, बस घुमा के उल्टा पूछ लिया। इस बार एंगल बाइसेक्टर भी दे दिया, इस बार आपको लाइन भी दे दी, इक्वेशन भी दे दी, पॉइंट भी दे दिया, बस वो कह रहा है इसका और इसका क्या है, वो एंगल बाइसेक्टर है। अब आप बताओ कैसे सोचोगे, बस इस बार उल्टा सोचना है, सेम बातें सोचनी है स्टूडेंट्स, बस दिमाग लगा के, और इस बार सोचना है कि इसका आंसर हम कैसे निकालेंगे। क्या कोई भी स्टूडेंट मुझे कोई थॉट लेकर इसका आंसर बता पा रहा है? मुझे कमेंट में लिख के बस इतना बता दो कि अगर ये एंगल बाइसेक्टर है तो कैसे निकलेगा स्टूडेंट्स। क्या इतनी सी बात आप मुझे सोच के बता सकते हो? जल्दी से दिमाग लगाओ स्टूडेंट्स। देखो एक छोटी सी बात मेरे दिमाग में जो आ रही है, एक बात बताओ, सारी बातें छोड़ो, ये one comma zero x plus y सारी बातें कर लेंगे सर, मुझे तो ये बताओ जब ये पॉइंट कंटेन करने वाले एंगल बाइसेक्टर की बात आती है तो हमें C1 और C2 से कोई फर्क पड़ता है क्या? सिग्नेचर से नहीं पड़ता है। तो पहले तो मुझे बताओ सर, जो भी एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन रही होगी हम वो निकालते हैं, प्लस माइनस साइन की चिंता नहीं करते हम तो निकालते हैं। तो देखो ये क्या रही होगी सर, एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन रही होगी three x plus four y plus b, है ना।
divided by what, three का स्क्वायर प्लस फोर का square, sixteen plus nine twenty five का अंडर रूट फाइव, और इस तरफ प्लस माइनस लगा देता हूँ और ये फिर क्या जाएगा sir, four x plus three y minus b, और डिवीजन में वापस क्या sixteen plus nine twenty five five, वही बात थ्री फोर फाइव, ये दिखते ही हटा देना है ना, तो ये भी फाइव ये भी फाइव, तो मैं कहता हूँ सर ये लिखने की क्या ज़रूरत थी, मत लिखते, तो मैं इसे थोड़ा सा अच्छे से लिख देता हूँ अगर आपको कोई परेशानी ना हो तो। ये जो इक्वेशन है ये आपके एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन है और अदर एंगल बाइसेक्टर्स की इक्वेशन है। आप बात समझ पाए क्या? फिर समझ गए। अब एक बात बताना स्टूडेंट, सोच के बताना, बहुत काम की बात है, बहुत ज़रूरी बात है, बस सुनना ध्यान से। इतना बस मुझे बताओ कि सर ये जो एंगल बाइसेक्टर्स की इक्वेशन है, इससे दो इक्वेशन बनेंगे, आप चाहो तो सॉल्व कर लो, है ना, एक बार प्लस साइन लेके, एक बार माइनस साइन लेके, एक बार प्लस साइन लेके किया, एक बार माइनस साइन लेके किया। उससे पहले मेरा ये पूछना है कि सर मैं आपसे अगर पूछूँ तो क्या आप वन कॉमा जीरो यहाँ और वन कॉमा जीरो यहाँ रख के इनके साइन निकाल सकते हो? कोशिश कर लेते हैं। जैसे ही वन कॉमा जीरो यहाँ रखा, जैसे ही वन कॉमा जीरो यहाँ रखा, तो देखो क्या आएगा, सुनना, वन कॉमा जीरो तो थ्री, मैं यहाँ पे रख रहा हूँ वन कॉमा जीरो है ना, वन कॉमा जीरो यहाँ पास कर रहा हूँ, बहुत सिस्टमेटिकली नहीं सॉल्व कर रहा हूँ, बस काम काम की बातें लिख रहा हूँ। तो वन कॉमा जीरो तो थ्री प्लस जीरो प्लस बी, तो कितना आ रहा है सर, ये आ रहा है थ्री प्लस बी, कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं है। सिमिलरली यहाँ पे वन कॉमा जीरो रखा तो वन कॉमा जीरो रखा तो four plus zero minus b, तो ये कितना आ रहा है सर, ये आ रहा है फोर माइनस बी, है ना, और ये किसके इक्वल है सर, ये है इक्वल टू, मतलब I am really sorry, इसका साइन मुझे पता करना है। इसका साइन मुझे ऐसे तो पता नहीं चल सकता क्योंकि सर बी का साइन नहीं पता है, कर लेंगे। मुझे ये बताओ सर, मुझे ये बताओ कि अगर ये three plus b four minus b पे बात करनी है, इस पर हम बात करेंगे ना, ये मैं लिख लेता हूँ इधर three plus b times four minus b. Sir ये सारी बातें अच्छी बातें हैं, मुझे बस एक बात बता दो आप, मुझे एक बात बता दो आप, ये हम बात करेंगे इस बारे में, है ना, मुझे बस एक बात बताओ सर, इसमें अगर प्लस साइन लेता और माइनस साइन लेता तो क्या था? एक बार प्लस साइन लेके बात करते तो प्लस साइन जब लेते तो three x plus four y plus b is equals to four x plus three y minus b, और जब माइनस साइन लेते तो क्या था सुनिएगा, three x plus four y plus b is equals to negative sign minus four x minus three y plus b. आप एक बहुत मजेदार सा रोचक सा वाक्य देखोगे, क्या सुनिएगा ध्यान से, बात समझना स्टूडेंट्स। देखो सर फोर एक्स इधर आए तो कितना माइनस एक्स, थ्री वाई इधर आए तो क्या प्लस वाई, और बी आए तो क्या two b is equals to zero. ये आपका एक एंगल बाइसेक्टर बनता। सर इस वाले एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन क्या होती है, सुनना ध्यान से, माइनस फोर एक्स इधर आया है ना, या उधर ही ले जाता हूँ कोई फर्क नहीं पड़ता, या इधर ही ले आता हूँ, माइनस फोर एक्स इधर आया तो कितना seven x, minus three y इधर आया तो कितना सेवन वाई, और बी से बी कैंसिल। तो इसे अगर मैं सिंप्लीफाई करूँ तो क्या मैं इसे लिख सकता हूँ x plus y is equals to zero, क्या मैं इसे लिख सकता हूँ x plus y is equals to zero. और ये आते ही मेरी नज़र ज़रा गई ऊपर की तरफ, जहाँ पे मुझे किसी ने कहा था इस क्वेश्चन में कि सर x प्लस वाई की वैल्यू जीरो के इक्वल हो तो वो एक एंगल बाइसेक्टर होगा इसका। अब पूरी बात फिर से दोहराना, सुनना, सर इसका एक एंगल बाइसेक्टर है जो कि इसमें नेगेटिव साइन लेने पर आता है। ये नेगेटिव साइन लेने पर इसलिए आता है क्योंकि 1,0 अगर 1,0 रीजन को कंटेन करने वाला एंगल बाइसेक्टर वही है जो नेगेटिव साइन लेने को आता है, तो 1,0 जब इसमें और इसमें पुश करोगे, जब इसमें और इसमें ट्रांसफर करोगे, जब इसको और इसको 1,0 रखोगे एक्स और वाई की जगह, तो इसका और इसका प्रोडक्ट भी नेगेटिव आना चाहिए। कुछ बात समझ आ रही है या नहीं स्टूडेंट्स? मैं फिर से यही बात पे आता हूँ, बात समझो स्टूडेंट्स, आप याद करो अल्फा और बीटा जब आप दोनों इक्वेशंस में रखते हो, और अगर अल्फा और बीटा रखने पर वो दोनों इक्वेशंस का प्रोडक्ट, मतलब दोनों अपोजिट साइन की आता है ना, उन दोनों का प्रोडक्ट अगर नेगेटिव आता है तो आपका एंगल बाइसेक्टर कौन सा होता है? नेगेटिव साइन वाला। यही बात तो यहाँ पे लिखी है sir. X plus y is equal to zero angle bisector है वो वाला जो वन कॉमा वन कॉमा जीरो वाले रीजन में कंटेन्ड है। सर वन कॉमा जीरो रीजन वाले एंगल बाइसेक्टर के कंटेन होने की बात तो मुझे नहीं पता, लेकिन x plus y is equal to zero जो एंगल बाइसेक्टर है, x plus y is equal to zero जो एंगल बाइसेक्टर है, तब आता है मेरे अकॉर्डिंग तो जब आप नेगेटिव साइन लेते हो। तो सीधी सीधी सी बात है सर, जब इसमें और इसमें वन कॉमा जीरो रखोगे तो उन दोनों का प्रोडक्ट, उन दोनों का प्रोडक्ट नेगेटिव आना चाहिए। जब इन दोनों में वन कॉमा जीरो रखा तो ये आया और इसका प्रोडक्ट नेगेटिव आना चाहिए। हाँ या ना स्टूडेंट्स? सर इसे थोड़ा सिंप्लीफाई करा, इसे थोड़ा सिंप्लीफाई करा तो थ्री प्लस बी को बी प्लस थ्री लिखा, इसमें से नेगेटिव साइन कॉमन लिया तो इसे मैंने लिखा b minus four, negative sign common लिया तो एक लेस देन क्या बन जाएगा, ग्रेटर देन। कोई तकलीफ सर नहीं है। अब हम यूज़ करेंगे कौन सी मेथड, याद करो सर, हम यूज़ करेंगे हमारी सबसे प्यारी वेवी कर्व मेथड। ये बेबी नहीं है ना, तो ये है हमारी वेवी कर्व मेथड। आपकी चैट्स में पढ़ता रहता हूँ अक्सर, जब आप ऑनलाइन ये प्रीमियर होता है वीडियो तब आप लाइव चैट में बहुत सारी ये सब चीज़ें चलाते हो, बेबी बाबू और ये सब, है ना। पढ़ाई पे ध्यान दो, ये सब कुछ मतलब कुछ नहीं होना है उधर, वो टाइम पास चीज़ें हैं, मतलब पढ़ लो है ना अच्छे से। तो ये लिखा है बी प्लस थ्री और ये लिखा है b minus four. B plus three के कारण एक रूट क्या मिलेगा, माइनस थ्री, और बी माइनस फोर के कारण एक रूट क्या मिलेगा, प्लस फोर। यहाँ पे ऑफकोर्स नंबर स्केल पे होगा माइनस इन्फिनिटी होगा प्लस इन्फिनिटी। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? मेरा आपसे ये कहना है भाई, मेरा आपसे बस ये कहना है कि एक बात का जवाब दो मुझे, माइनस थ्री से प्लस फोर के बीच में जीरो मिलेगा? हाँ मिलेगा sir. Zero plus three positive, zero minus four negative, तो ये जोन क्या होगा, नेगेटिव। और anyway this is bound to be negative अगर ये दो फैक्टर वाला सिनेरियो है तो। फिर भी अगर भूल जाओ तो ऐसे निकाल सकते हो। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए ये एक्सप्रेशन पॉजिटिव। ये एक्सप्रेशन पॉजिटिव कब है सर, जब ये माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री के बीच हो और फोर से इन्फिनिटी के बीच हो। मतलब बी किसको बिलोंग करता है सर, बी बिलोंग करता है, हमें चाहिए एक्सप्रेशन पॉजिटिव। तो या तो सर आपकी वैल्यूज कहाँ से कहाँ तक हो, माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री, या फिर इसे आप कहते हो और, और यानी यूनियन, या फिर क्या हो सर, फोर से इन्फिनिटी तक। अगर आपका बी जो है सर वो माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री के बीच रहा या फोर से इन्फिनिटी तक रहा, तो इसका और इसका जो एंगल बाइसेक्टर होगा जो कि वन कॉमा जीरो वाले रीजन में कंटेंट होगा वो होगा x plus y is equal to zero.
Did you all understand this complete question and its solution without getting confused? क्या सीधा सीधा क्वेश्चन समझ आया? और इस तरीके से iit jee mains और एडवांस क्वेश्चन पूछेगी। बिल्कुल ये मेंस या एडवांस किसी में भी आ सकता है, किसी भी तरीके से। किसके? आपकी एग्जाम iit jee. वो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं आएगा, है ना, बिल्कुल ही कि बस ऐसा ऐसा कर लो, बनाएगा आएगा। ये है वही कंसेप्ट, बट घुमा फिरा के चीजें पूछी गई साहब। और इसमें देखो ना सिर्फ आपका एंगल बाइसेक्टर का अप्रोच लगा, बट आपकी सेट्स रिलेशन और फंक्शन का जो कंसेप्ट होता है वेवी कर्व मेथड लग गया, और बस ऐसी चीजें आती हैं। याद रखोगे? अगर आप याद रखोगे तो ये रहा आज का आपका अगला सवाल। अगला सवाल क्या लिखा हुआ है sir? Two equal sides of an isosceles triangle are this and this. Equal side है, आइसोसेलेस है, ठीक है। And its third side passes through this point. Determine the equation of the third side. कुछ समझ नहीं आ रहा है। मेरा कहना है थोड़ा ध्यान लगाओ, थोड़ा सोचो, आपका एक क्वेश्चन बहुत आसान है। पहले तो उसने क्या कहा, मैं आपको क्वेश्चन समझाता हूँ, सुनिएगा ध्यान से। एक आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है, यू हैव, बहुत ही अजीब सा बनाया है हमने अभी, इसको ऐसा बना लूँ, ये आपका क्या है भाई, आइसोसेलेस ट्रायंगल है ना। इस आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो इक्वेशंस है। एक तो क्या है सर, एक इक्वेशन है seven x minus y plus three is equal to zero, और एक इक्वेशन क्या है sir, x plus y minus three is equal to zero. कोई तकलीफ? और जो तीसरी साइड है ना सर, जो तीसरी साइड है वो वन कॉमा माइनस टेन से पास होती है। क्या बात आपको समझ आई? अब वो आपसे थर्ड साइड की इक्वेशन पूछना चाह रहे हैं। करना क्या है सर, कुछ तो पढ़ाया है मैंने आज पूरे लेक्चर में, तो दिमाग लगाओ, मुझे बताओ कि कैसे सोचोगे। आपको सब सिखा दिया है स्टूडेंट्स, आप कर सकते हो क्वेश्चन, मेरा यकीन करो ये क्वेश्चन टफ नहीं है, आप कर सकते हो, मतलब यकीन करो ये क्वेश्चन टफ नहीं है। हिंट अगर मैं दूं तो हिंट मैं दे चुका हूं, मतलब इसमें और कुछ बताने जैसा है नहीं। तो ज़रा इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लो और मुझे बस आंसर बता दो कि आप इस क्वेश्चन को कैसे सोचोगे, आप क्या दिमाग लगाओगे और कैसे चीज़ें फिगर आउट करोगे कि सर चीज़ें निकल के आ जाएं। पहला तो ये पॉइंट कि सर अगर ये एंगल बाइसेक्टर है, जो थर्ड साइड है आपकी, वो कैसे निकलेगी, बस उसको थोड़ा सोच लो स्टूडेंट्स, काफ़ी कुछ आपके सामने है। अब इस क्वेश्चन को देखने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। एक तरीका सुनिएगा ध्यान से, बहुत सारे हो सकते हैं, मैं बस एक तरीका बता रहा हूँ जो एक सबसे आसान तरीका मेरे दिमाग में स्ट्राइक कर रहा है कि सर अगर मैं इस साइड को थोड़ा ऐसे एक्सटेंड करूँ और मैं इस साइड को भी थोड़ा ऐसे एक्सटेंड करूँ, है ना सर। पहली बात तो उसने बोला आइसोसेलेस, मतलब क्या, मतलब ये साइड और ये साइड इक्वल लेंथ की है, बिल्कुल सही बात। एक बात बताओ, अगर मैंने इसका एक एंगल बाइसेक्टर बनाया है, अगर मैंने इसका क्या बनाया भाई, इसका अगर एक एंगल बाइसेक्टर बनाया है तो एक तो ये बन जाएगा आपका एंगल बाइसेक्टर। बहुत ध्यान से सुनिएगा स्टूडेंट्स, चूंकि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो मैं थोड़ी देर के लिए अगर इसे कह दूं अल्फा और इस एंगल को भी कह दूं अल्फा, क्योंकि ये इक्वल होंगे थर्ड साइड पर, तो अगर ये भी है अल्फा और ये भी है अल्फा, तो ये पूरा एंगल क्या रहा होगा सर, ये पूरा एंगल रहा होगा, सुनिएगा ध्यान से, 180 माइनस टू अल्फा।
180 माइनस टू अल्फा का हाफ करेंगे तो कितना आ जाएगा सर? वो हो जाएगा 90 माइनस अल्फा। अब 90 माइनस अल्फा प्लस अल्फा कितना होता है सर? ये हो जाता है 90। और अगर 180 में से 90 सब्ट्रैक्ट किया तो कितना हो जाता है 90। मेरी आप बात समझ पा रहे हो? मैं काम की बात जो आपसे पूरा क्रक्स जो समझाना चाह रहा हूँ वो ये कि आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल जो होता है ना students, I repeat my statement, isosceles right angle, I am really sorry, isosceles right angle नहीं, एक नॉर्मल सा आइसोसेलेस अगर ट्रायंगल है, आई रिपीट माय स्टेटमेंट, अगर एक नॉर्मल सा कोई भी स्टैंडर्ड सा आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो उसमें ये जो आपकी मीडियन होती है ना, कौन सी वाली मीडियन, जो आपकी दोनों इक्वल साइज के कन्वर्ज होने पर वर्टेक्स से ड्रॉ की गई है, ये बस बस इस मीडियन की बात कर रहा हूं। ये मीडियन भी होती है, ये एंगल बाइसेक्टर भी होती है और ये एल्टीट्यूड भी होती है। क्या आप ये बात समझ पाओगे? बस इसके लिए इक्विलैटरल में तीनों सेम होती हैं, पर आइसोसेलेस में सिर्फ ये वाली, बाकी दो नहीं। क्या ये बात आप याद रखोगे? सर इस बात से कहना क्या चाहते हो? इस बात से मैं बहुत क्रूशियल सा रिजल्ट आपको देना चाह रहा हूँ, बहुत काम की बात देना चाह रहा हूँ कि अगर आपने इस लाइन को यहाँ ऐसे एक्सटेंड किया होता, इस साइड को यहाँ एक्सटेंड ऐसे किया होता, तो आपका ये पूरा एक एंगल बाइसेक्टर होता। एक तो ऑफकोर्स आपका ये वाला एंगल बाइसेक्टर होता और एक एंगल बाइसेक्टर आपका ये वाला होता। आप समझ पा रहे हो क्या मैं जो कहना चाह रहा हूँ? और ऑफकोर्स हम जानते हैं एंगल बाइसेक्टर एक दूसरे पर क्या होते हैं, परपेंडिकुलर। मतलब काम की बात स्टूडेंट्स, मतलब काम की बात ये कि जो ये वाला एंगल बाइसेक्टर होता ना सर, और जो ये वाला एंगल बाइसेक्टर होता, ये दोनों कैसे होते सर? ये वाला एंगल बाइसेक्टर मतलब ये वाली बेसिकली साइड और ये वाला जो एंगल बाइसेक्टर ये पैरेलल होते। कहाँ ले जाना चाह रहे हो सर, कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं निकालना चाह रहा हूं बेसिकली अभी तो इस वाला एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन। ये वो वाला एंगल बाइसेक्टर है जो वन कॉमा माइनस टेन को अपने अंदर कंटेन नहीं करता है। आप सुन रहे हो ध्यान से? ठीक है सर, सोच रहे हैं हम थोड़ा। मेरा ये कहना है, पहले तो ये बताओ इसके और इसके एंगल बाइसेक्टर्स की इक्वेशन क्या होगी सर? वो होगी seven x minus y plus three divided by, sir seven का स्क्वायर कितना होता है सर? सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन प्लस वन यानी कितना, अंडर रूट फिफ्टी। तो यहाँ पे लिख लेते हैं under root fifty is equal to, plus minus में लगा रहा हूँ, कौन सा लेना है हम डिसाइड करेंगे। उस तरफ क्या है सर, वो है x plus y minus three divided by of course कितना, one plus one under root two. काम की बात सुनिएगा, काम की बहुत ज़रूरी बात, काम की बात है ना। काम की बात क्या, मुझे बताओ, जैसे ही मैं वन कॉमा माइनस टेन पास करता हूँ, जैसे ही मैं वन कॉमा माइनस टेन पास करता हूँ, कहाँ पे, इसमें और इसमें ये साइन क्या आता है? देखो वन कॉमा माइनस टेन यहाँ पास किया तो वन यानी क्या सेवन, माइनस टेन पास किया तो प्लस टेन और प्लस थ्री, तो ये तो आ रहा है पॉजिटिव है ना। वन कॉमा माइनस टेन यहाँ पास किया तो ये कितना आ रहा है one minus ten minus three, तो ये आ रहा है नेगेटिव। नेगेटिव इंटू पॉजिटिव क्या आएगा, नेगेटिव। मतलब वन कॉमा माइनस टेन को कंटेन करने वाला एंगल बाइसेक्टर वो होगा जो नेगेटिव साइन का होगा। मुझे वो चाहिए जो वन कॉमा माइनस टेन को कंटेन नहीं कर रहा है, तो मुझे कौन सा चाहिए, पॉजिटिव साइन वाला। आई होप आप बात समझ पा रहे हो। तो मैं कौन सा साइन लूंगा, सिर्फ पॉजिटिव साइन वाला। एक और जरूरी बात, अंडर रूट टू से अंडर रूट फिफ्टी को डिवाइड किया तो under root twenty five, under root twenty five कितना होता है फाइव, तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा भाई, मैं यहाँ पे लिख दूंगा फाइव। यहाँ पे जो फाइव आएगा क्या उसे मैं यहाँ इस तरफ ला सकता हूँ? बिल्कुल ले आइए सर। तो उस फाइव को मैं ला रहा हूँ इस तरफ, तो ये हो जाएगा कुछ ऐसा।
इसे ज़रा सिंप्लीफाई करते हैं। क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है स्टूडेंट्स, अभी क्वेश्चन सिर्फ शुरू हुआ है। सुनना, ये है सेवन एक्स, ये है फाइव एक्स, इधर आया तो कितना टू एक्स, ये है माइनस वाई, वो है फाइव वाई, फाइव वाई इधर आया तो कितना माइनस सिक्स वाई, ये है थ्री, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, फिर भी चलो लिख लो, ये है प्लस थ्री है ना, और ये माइनस फिफ्टीन, तो माइनस फिफ्टीन प्लस थ्री कितना प्लस एटीन। ये सब क्यों कर रहे हो सर? एक बार टू कॉमन ले लो बस दो सेकंड के लिए, तो कितना आ जाएगा x minus three y plus of course nine is equal to zero. मुझे इस लाइन की आप स्लोप बता सकते हो क्या? मुझे इस लाइन के स्लोप जानने में बड़ा इंटरेस्ट आ रहा है। क्यों आ रहा है सर? बस पहले बता दो। देखो स्लोप जब निकालोगे तो y is equal to m x plus c, x उधर गया तो माइनस एक्स, माइनस थ्री से डिवाइड किया तो वन बाई थ्री, तो x का जो कोफिशिएंट आएगा वो आएगा वन बाई थ्री, तो इस लाइन की जो स्लोप आएगी वो होगी वन बाई थ्री। मैं आपसे बस ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर इस लाइन के पैरेलल ये वाली साइड है तो इस साइड की जो इक्वेशन होगी, इस साइड की जो इक्वेशन होगी, अगर मैं उसे y is equal to m x plus c form में लिखो तो ऐसे लिख दूंगा। और मुझे ये पता है सर कि ये जो साइड है ये वन कॉमा माइनस टेन से पास होती है, ये जो साइड है it passes this side, this equation और this side basically passes through what one comma minus ten, so it must satisfy this particular equation. तो वन कॉमा माइनस टेन अगर पास किया तो ये कितना है सर? ये है माइनस टेन, माइनस टेन है ना, इज इक्वल टू वन रखा तो one by three plus of course c. कोई तकलीफ किसी भी स्टूडेंट को? सर सी को वहीं रहने देते हैं, वन बाई थ्री को यहाँ ले आते हैं, तो सी को वहीं रहने दिया तो minus ten minus one by three. I hope आपको बात समझ आ रही है। तो सीधी सी बात, minus thirty minus one minus thirty one by three, तो कितना आता है? This is minus thirty one by three and this is nothing but the value of c. C की वैल्यू आ गई जो कि आप यहाँ रख दोगे तो ये क्या आ जाएगा, सुनेगा ध्यान से, सी की वैल्यू जैसे ही आप यहाँ रख दोगे तो आ जाएगा y is equal to कितना भाई, x की वैल्यू तो वही रहेगी x बाई थ्री, और c की वैल्यू कितनी है minus thirty one by three. Three को वहाँ शिफ्ट किया तो ये हो जाएगा three y is equal to x minus thirty one, इसको थ्री वाई को उधर ले आए तो x minus three y minus thirty one is equal to zero. This here is going to be the equation. कौन सी सर? वो जो थर्ड साइड आपको दी गई है उसकी। सर आप थोड़ा कंफ्यूज नहीं कर गए हमको? मेरा कहना है देखो बात बड़ी सुलझी हुई सी थी। ये जो इक्वेशन है, ये जो है, ये एक एंगल बाइसेक्टर इस वाले के पैरेलल है। ये वाला एंगल बाइसेक्टर कैसे निकाला सर? उससे कि इन दोनों लाइंस का एंगल बाइसेक्टर है पर ये इसको कंटेन नहीं करता है, तो इस वाले को जब वैल्यू को आपने पास किया था इन दोनों इक्वेशंस में तो उनका प्रोडक्ट आया था नेगेटिव, तो नेगेटिव साइन वाला ये एंगल बाइसेक्टर है, पर हमें ये वाला चाहिए तो ये पॉजिटिव साइन वाला होगा। क्या आप बात समझ पाए? लेकिन इस एंगल बाइसेक्टर का और इस लाइन का क्या लेना देना, ये पैरेलल है, प्रूव किया ना अभी। और अगर ये पैरेलल है तो इसकी स्लोप और इसकी स्लोप सेम होगी, तो स्लोप आ जाने से अगर one comma minus ten y equals to m x plus c वाले फॉर्म में सेटिस्फाई करवा दिया तो हम इसकी इक्वेशन निकाल पाए। बस इतना सा आसान सा एक क्वेश्चन था।
किसी भी स्टेप में कोई डाउट स्टूडेंट्स, क्या है पूरा सोल्यूशन आपको समझ आया? मेरा यकीन है एंगल बाइसेक्टर कंसेप्ट अब बहुत अच्छे से क्लियर है, बहुत अच्छे से आपके दिमाग में हर एक चीज़ डाइजेस्ट हो गई है। और डाइजेस्ट हो गई है तो आज कहानी सिर्फ यहीं खत्म नहीं होगी, आज आपको फिर से दिए जाएंगे काफ़ी सारे क्या, काफ़ी सारे असाइनमेंट क्वेश्चंस। देखो मेरा यकीन करो, अगर आप iit jee mains और एडवांस जैसी एग्जाम का ख्वाब देख रहे हो, अगर आप एस्पायर कर रहे हो, आप महत्वाकांक्षा रख रहे हो, आपने इतना अच्छा ऊंचा बड़ा सपना देखा है, तो इसे आप पूरे करने के लिए, इसे पूरा करने के लिए आपको एफर्ट्स डालने होंगे। तो ये रहा आज का आपका पहला असाइनमेंट क्वेश्चन, आंसर भी लिखा हुआ है, सॉल्व आपको करना है। पहला क्वेश्चन आज का, स्क्रीनशॉट ले लो भाई जल्दी से। सर इसके अलावा क्या, इसके बाद आज का अगला असाइनमेंट क्वेश्चन, ये भी आपका असाइनमेंट क्वेश्चन है, इसे भी आपको करना है, सॉल्व करिएगा और मुझे बताइएगा इसका आंसर। वैसे आंसर तो पता है पर अप्रोच बता दीजिएगा, कैसे करना है ये भी बताना। इसके बाद आज का तीसरा असाइनमेंट क्वेश्चन ये रहा। ये सब उन्हीं सारे कंसेप्ट्स पर बेस्ड हैं जो सब आपने अभी तक पढ़े हैं, सीखे हैं, समझे हैं। उन्हीं बातों को रिकॉल, कंसेप्ट्स को, उन्हीं कंसेप्ट्स को कंसोलिडेट, उन्हें और मजबूत करवाने के लिए सारे क्वेश्चंस रखे गए हैं। इसके बाद बस बात इतनी सी है। आज के लेक्चर में हमने डिस्कस किया कि एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन कैसे निकाली जाती है। हमने दो तरीकों से देखा, acute angle bisector, obtuse angle bisector, या फिर वो बाइसेक्टर जो उस पर्टिकुलर पॉइंट को रीजन में कंटेन्ड है, उस रीजन वाले एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन। दोनों तरीके अच्छे से क्लियर होंगे। क्वेश्चंस देखे आपने jee mains और एडवांस में किस तरीके से घुमा के चीज़ें पूछी जाएंगी, और असाइनमेंट क्वेश्चंस के ज़रूर स्क्रीनशॉट लिए होंगे, उन्हें अच्छे से सॉल्व कर लेना। और ये सारी चीज़ें बाय the way students हम दे रहे हैं आपको एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब सेंगेज बुक का जो iit jee mains और एडवांस के लिए मैथमेटिक्स का हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसके थ्रू आपको ये तैयारी जो करवाई जा रही है, ये पूरे तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट है। पांचों बुक्स हम करेंगे, coordinate geometry, calculus, algebra, vectors in three D and trigonometry, बहुत डिटेल में करेंगे, हर एक चीज़ पढ़ेंगे, हर एक कंसेप्ट सीखेंगे और रेलेवेंट क्वेश्चंस के थ्रू उन्हें कंसोलिडेट करेंगे। और एक और ज़रूरी बात स्टूडेंट्स, किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक कई सारे बोर्ड्स, कई सारे मीडियम्स और कई सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी हम करवा रहे हैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, कोई हिडन कॉस्ट नहीं है, कोई ऐसा ट्रायल वर्जन या पेड वर्जन नहीं है। पूरा पूरा मॉड्यूल, पूरा प्रोग्राम, पूरा पैकेज, पूरा कोर्स एब्सोल्युटली जीरो कॉस्ट। आप हमारे नोट्स, ई बुक्स या पीडीएफ्स के लिए हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। गेट नोट्स करके एक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिखाई देगा, वहाँ क्लिक करके आप उसके लिए भी टीम से कम्युनिकेट कर सकते हैं। एक और ज़रूरी बात स्टूडेंट्स, अगर ये वीडियो से आप iit jee mains और एडवांस की तैयारी मैथमेटिक्स बुक को लेकर सेंगेज बुक के थ्रू कर पा रहे हो, तो ज़रूर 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 इन वीडियोस को लाइक करिए, so that we also feel appreciated, और हमें यकीन रहे कि हाँ हम आपके लिए सही डायरेक्शन में उसी तरीके से काम कर रहे हैं जिस तरीके से चीज़ें या एफर्ट्स रिक्वायर्ड है। और इस प्लेलिस्ट को सेव करके रख लीजिए स्टूडेंट्स, बड़ा आसान सा तरीका है। जब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आपको एक लिंक दिखाई देगा, cengage mathematics IIT JEE playlist, यही एक लिंक आपको दिखाई देगा, उस पर क्लिक करिएगा। वहाँ पर क्लिक करेंगे तो पूरा प्लेलिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहाँ एक प्लस आपको साइन दिखाई देगा, प्लस एक बटन दिखाई देगा, वहाँ क्लिक करिएगा, उससे ये प्लेलिस्ट आपके अकाउंट में भी सेव हो जाएगा। तो जो भी नए वीडियोस अपडेट आते हैं आपके हमेशा वो वहाँ प्लेलिस्ट में आपको दिखते रहेंगे, ताकि आप हमेशा सिंक में रहें, आप अपडेटेड रहें, आप इन्फॉर्म्ड रहें और आप नोटिफाइड रहें, ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो।
और क्या सर? सर अगर ये असाइनमेंट के क्वेश्चंस नहीं हो रहे होंगे तो, तो बेशक आस्क your doubt भी वहीं क्लिक दिया है, वहाँ क्लिक करके हमें फॉरवर्ड कर दीजिए। और एक और ज़रूरी बात स्टूडेंट्स, एक बार इमेजिन करो iit jee mains और एडवांस की तैयारी, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट्स पर्टिकुलरली की अगर मैं बात करूँ तो हम चाहते हैं कि इससे और भी स्टूडेंट्स बेनिफिट हो, और भी लोग इसे अवेल कर पाएँ, और भी स्टूडेंट्स इस प्रोडक्ट से अपनी तैयारी कंटिन्यू कर पाएँ। तो हम चाहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इसे शेयर करें ताकि वो भी इसे अवेल कर पाएँ। With that students we are culminating this lecture here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much.